बिस्मिल्ला इरह रोहिम असलाम वालेकुम मैं हूँ फैदान हमायत आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शेफ सीक्रेट रेसिपी आज मैं आपके साथ चिकंतिक्का मसाला की रेसिपी शेयर कर रहा हूं ये एक यूनिक स्टाइल रेसिपी है आप लोगों ने इसमें आप कुटी विलाल मिर्ची वन टेबल स्पून पिसी विलाल मिर्ची आफ टेबल स्पून हल्दी आफ टी स्पून बिस्मिल्ला इसमें हम तिका मसाला एड़ कर रहे हैं तू टेबल स्पून तिका मसाला है कि वन टेबल स्पून नसन दर्ख लोगर थे एसमें में नेम भी यूज़ कर सकते हैं कि अब कुछी तरह दालेंगे कि दर दर आगर इसमें बाद में प्रण खरेंगे अब भी अब मसाला चिकन टिका मसाला इसमें गरेबी चाहिए होती है हम इसमें टिमाटर भी यूज करेंगे चौप किया टिमाटर जर्दे का रंग ठोड़ा सब्सक्राइब है अब मिक्स करें लेने हैं आरा पेस्ट तिका मस्टाला के पेस्ट रेडी हो गया है कुकिंग स्टार्ट करते है कि कुकिंग का अगास करते हैं सबसे पहले हैं 100 ml आइल डाल देंगे इसके अंदर कि दोदद मेडियम प्यास कि स्लाइस कटे हुए हम गोरियम नम्हां इस असन इसमें ठाड़ करेंगे जब हुआ है यह जब जब करते हैं कि द饭ी तो कि अधार कर देंगे प्यास की भेतिशन देख लेए ज्यास की पोजिशन है, इसमें हम आप चिकन एड़ कर देंगे, लाट गोल्डन ब्राउन होना शुरू हो गया है, आज इसमें दो मेडियम टी टेमाटर का पेस्ट एड़ कर देंगे, इसमें वन टेबल स्टोन ब्लेक पार एड़ कर देंगे, यह हमने पेस्ट एड़ कर देंगे, इस पोजिशन में हम तिके मसारे का पेस्ट एड़ कर देंगे, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इसको, अब इसको हम 10-15 मिंट पकने देंगे, तैके मसाला चिकन हर्चीज चग जान हो जाए, कोईला बनने के दे रख दिया है, कोईला डालोने के दे रख दिया है, इस पोजिशन में हम नमक एड़ कर देंगे, इस रिक्वाइड, इस पोजिशन में हम नमक एड़ कर देंगे, चिकन दिक्का मसाला रेडी हो गया है, इसका आयल के उपर आ चुका है, मसाला रचीज पक चुकी है, अब इसको हम कोईले की भाप लाएंगे, अपना रोटी के पीस लग लेना है, कोईला उड़ा के, रोटी के उपर, अइसके नमक एड़ करेंगे, और इसको फोरण भग देंगे, शुक्रा अज की रेडी होगा है, इसके में सर्विंग करते है, कर दो हुआ है, कर दो, आज की रेडी होगा है, सर्विंग हो गई है, आप लोगो ने जरू ट्राय करना है, इंशाला हम मिलेंगे नेक्स वीडियो में, अपना बहुत खाया लग किएगा, अलाफेज, प्रिफो कर दो. झाल झाल